संपूर्ण विश्व के लिए एक महत्वपूर्ण ते थी है अधान मंत्री जी का एक स्वयम का एक संकल्प था कि अति आधुनिक एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन, सभी आवागमन की सुविधा अयोध्या में परियाप्त मात्रा में स्तापित होनी चाहिए सपने को संकल्प में परिवर्टित करके उस संकल्प को सिधी तक ले जाने का एक परिश्वम अगर किसी ने किया है तो प्रधान मंत्री नरिंद मोदी जी ने किया है भारत के अंदर ऐसे तत्व हैं जो भारत को छोटे दिखाने में लगे हुए हैं आयोध्या का विमानतल का लोकारपण प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी के करकमलों के द्वारा कल होने जा रहा है। प्रश्व के लिए एक महत्व पूर्णति थी है। भगवान पुर्शोतम राम की जनम्भूमी में आवागमन की सुविधा उपलब्ध हो पाए। ये हम सब लोगों की एक जिग्यासा थी। एरपोर्ट, रेलवे स्टेशन, सभी आवागमन की सुविधा अयोध्या में परियाप्त मात्रा में स्तापित होनी चाहिए। जहां एरपोर्ट के अंदर विमानतल के अंदर अतियाधुनिक व्यवस्था उपलब्ध है। वही उस विमानतल का संपून आकार पुरानी वस्तुकला, पुरानी मंदिर की संस्कृती, मंदिर का आर्किटेक्चर के आधार पर पून रूप से किया गया है। अंदर के द्वार में और संपून अंदरूनी शेत्र में मर्यादा पुर्शोतम भगवान शीराम की पून जीवन की अलग-अलग शैलियां भारत्य कला और संस्कृती और शम्ता के आधार पर अलग-अलग दृश्य में दिखाई गई है। पटी-चित्र के आधार पर, राजारवी वर्मा जी के आधार पर और यही एक सोच विचारधार और आदेश प्रधानमंत्री जी का सदेव रहा है। कि अति-ाधुनिक व्यवस्ता हो लेकिन भारत के हर एक कोने में भारत की प्राचीन संस्कृती, भारत की प्राचीन वैभव, भारत की प्राचीन अध्यात्मिक शक्ती का स्वरूप हर एक हवाय अड़े पे दिखे। और उसी कलपना को और उसी संकल्प को पूरा करने के लिए हमारी कोशिश रही है। की शेतरफल में ये एरपोर्ट बना हुआ है, करीब 13 से 15 एपरन है, एरपोर्ट प्लेंस के लिए हर तरीके का विमान, एरबस A321, बोइंग 737 वह उतर पाएगा, दुटिया भाग में इस रनवे को भी हम आगे जाके बढ़ाने वाले हैं, ताकि बड़े विमान भी हाँ आ का एरपोर्ट बन चुका है, दुटिया भाग में हम लोगों की कलपना है कि पचास हजार स्क्वेर मीटर का एरपोर्ट टर्मिनल बने, मतलब की पाँच लाक स्क्वेर फुट का एरपोर्ट का टर्मिनल बने, तो ये संभावना हैं अयोधिया के लिए, कल एरपोर्ट का श तारी को भगवान राम की प्रान प्रतिष्ठा भव्य राम मंदिर में जो केवल एक सो चालीस करोड भारतिय जंता का सपना नहीं लेकिन विश्व में बैठे हुए भारतिय संस्कृति के साथ जुड़े हुए एक एक व्यक्ति का सपना था पांच सो साल पुराना एक सपना पांच हजार साल पुराना एक सपना है और उसे अगर किसी ने साकार किया है और सपने को संकल्प में परिवर्तित करके उस संकल्प को सिधी तक ले जाने का एक परिश्रम अगर किसी ने किया है तो प्रधान मंत्री नरिंद मोदीजी ने किया राजनीती भी शुरू हो गई है के लोग कहते कि हमें बुलावा आया हम जाएंगे नहीं के लोग कहते बुलावा नहीं आया है ये अजीब विसंगती है बुलाया जाए तो कठनाई की कैसे बुलावे से कन्ना काटा जाए न बुलाया गया तो क्यों नहीं बुलाया गया और मुझे तो ये आश्चरे लग रहा है कि जहां भारत की भव्यता प्रधान मंत्री जी के अथक प्रयास और परिश्रम के आधार पर विश्व पतल पर भारत एक नक्षत्र की तरह उभर रहा है वहीं भारत के अंदर ऐसे तत्व हैं जो भारत को छोटे दिखाने में लगे हुए हैं जिनका मन छोटा हो जिनकी सोच छोटी हो उनको विर्स्तुतिकरण के बारे में हम पाठ नहीं सिखा सकते हैं लेकिन शायद आने वाले दिनों में अप्रेल और मई के महा में देश की जनता विर्स्तुतिकरण की पाठ उनें सिखा देगी